नमस्कार बच्चों, welcome back to the class. बच्चों अपन पढ़ रहे थे trouble in Bohemia. Trouble in Bohemia जो कि चैप्टर है ट्वेल्थ English कंपलसरी के panorama book chapter number six के अंदर, और इसका जो लास्ट पार्ट अपन ने पढ़ा उसमें अपन ने इसकी समरी जानी और अपन ने जाना कि किस तरह से किंग ऑफ बोहेमिया है वो ट्रबल में फंस चुका है और अपनी समस्या का समाधान करवाने के लिए Sherlock Holmes के पास आता है और Sherlock Holmes को अपनी सारी कहानी सुनाता है और वह यह भी बताता है कि मैंने जो Irene Adler को जो लेटर्स लिखे थे और साथ ही उसको जो फ़ोटो सेंड की थी, मैंने उसे पाने की बहुत ज़्यादा कोशिश की। Irene Adler के घर में, अपार्टमेंट में भी मैंने तलाशी करवाई पुलिस से और साथ में उसे यानी कि रास्ते में भी रोक करके यानी कि उसकी तलाशी ली, लेकिन मेरे को फ़ोटोज़ और लेटर्स है वो नहीं मिले। और Irene Adler है वो उसे यानी धमका रही है कि अगर आप दूसरी लड़की से शादी करोगे तो मैं ये जो भी यानी कि बात है हमारे बीच की जो रिलेशनशिप है वो यानी कि रिवेल कर दूंगी, उसका यानी कि भेद खोल दूंगी। तो इस तरह से किंग ऑफ बोहेमिया है वो डरा हुआ है और वह Sherlock Holmes के पास इस उम्मीद से आया है कि Sherlock Holmes उसकी क्या करेगा, हेल्प करेगा। तो अब देखिए बच्चों 42 नंबर पेज पे यानी कि अपन पढ़ने वाले हैं, नीचे से यानी कि सेकंड लास्ट पैराग्राफ यहाँ से अपन पढ़ेंगे। तो लास्ट उसने यही पढ़ा था कि यानी कि जो लेटर्स वगैरह है या जो फ़ोटोज़ है उसकी राजा ने भी तलाशी यानी कि पुलिस के द्वारा यानी एग्जामिन करवाया उसके अपार्टमेंट में, लेकिन उसे यानी कि सफलता नहीं मिलती है। तो अब देखिए क्या होता है कि Sherlock Holmes है ऑब्टेंड, उसने प्राप्त की ऑल द एडिशनल इंफॉर्मेशन, कि जितनी भी अतिरिक्त जानकारी यानी कि वह ले सकता था, प्राप्त कर सकता था, वो उन्होंने यानी कि प्राप्त की। ही कुड, जो वह ले सकता था फ्रॉम द किंग यानी कि राजा से। एंड द नेक्स्ट डे, और अगले दिन लेफ्ट होम, उसने घर छोड़ दिया, अर्ली मतलब जल्दी ही। कहने का मतलब क्या है, Sherlock Holmes है वो किंग ऑफ बोहेमिया से जितनी अतिरिक्त सूचना Irene Adler के बारे में ले सकता था उतनी सूचना वह ली और अगले दिन किंग ऑफ ये जो Sherlock Holmes है वो अपने घर को यानी कि जल्दी छोड़ देता है। मतलब क्या है, इस फोटोज और लेटर्स को यानी कि प्राप्त करने के लिए वो जल्दी अपना घर है वो छोड़ देता है। और होता क्या है कि I happen to meet him, Watson बता रहा है, जो कि Watson जो कि बच्चों कौन है, Watson उससे Sherlock Holmes का असिस्टेंट है। वो क्या कहता है, आई हैपन टू हिम, और ये मेरे I happen to meet him, और मेरे साथ ये मिला कब, डेट नाइट, उस रात को, आउटसाइड बार आवर हाउस, हमारे घर के बाहर मिला। जस्ट कब मिला Sherlock Holmes, Holmes just he was getting home, जैसे ही वह घर अंदर जा रहा था। कहने का मतलब क्या है, Sherlock Holmes है इन्वेस्टिगेशन करने के लिए अर्ली मॉर्निंग है वो घर से निकल जाता है और वह Watson जो कि उसका असिस्टेंट था कब मिलता है उसको, I happen to meet him, और घटित ये होता है मेरे साथ कि मैं उससे मिला डेट नाइट, मैं उसी रात को मिला जिस मॉर्निंग को यानी कि वह जल्दी घर छोड़ के गया था। कहाँ मिला, हमारे घर के बाहर यानी कि उससे मिला। और कब मिला, just he was getting home, जैसे ही वो Sherlock Holmes घर के अंदर जा रहा था उस समय मैं उससे मिला। I did not recognise him, मैं उसे पहचान नहीं पाया कि मैं जो Sherlock Holmes था मैं उसको पहचान नहीं पाया। नेचुरली स्वाभाविक रूप से क्यों नहीं पहचान पाया? Because he was disguised, क्योंकि वह डिस्गाइज मतलब वेश बदले हुए था। वेश किसका बदला हुआ था बच्चों? As an old cab driver, एक बूढ़े कैब ड्राइवर, टैक्सी ड्राइवर का वेश बदला हुआ था। बच्चों इंपॉर्टेंट पर्सन है, इसमें दो वेश बदलता है वो उन लेटर्स को और फोटोज़ को यानी कि प्राप्त करने के लिए। एक तो वह किसका वेश बदलता है, यानी कि disguised as an old cab driver. पहला तो उसने एक वृद्ध कैब ड्राइवर, टैक्सी ड्राइवर का वेश धारण किया। कहने का मतलब वो सीधा ही Sherlock Holmes है वो उसकी Irene Adler के यानी नज़दीक नहीं जा सकता था क्योंकि उसे पहचाना जा सकता था और वह जो Sherlock Holmes चाहता था शायद उसमें यानी उसे सफलता नहीं मिलती, इसलिए उसने ओल्ड कैब ड्राइवर का वेश धारण किया। इसलिए Watson उसका जो असिस्टेंट था वो उसे पहचान नहीं पाया। और it seems that, और ऐसा प्रतीत होता है कि he had spent all day, कि Sherlock Holmes है उसने बिताया था पूरा दिन इन एंड अराउंड, यानी कि या तो क्या है उनके यानी कि घर के अंदर या अराउंड Irene Adler's होम, या Irene Adler के घर के चारों तरफ यानी कि उसने अपना ये जो समय है वो बिताया है। कहने का मतलब क्या है कि ऐसा लगता है कि इस cab driver, old cab driver का जो उन्होंने डिस्गाइज लिया है, इसमें ऐसा लग रहा है कि जैसे उसने पूरा दिन या तो Irene Adler के घर के अंदर बिताया है या उसके चारों तरफ बिताया है। Talking with other cab drivers, बातें करते हुए अन्य जो टैक्सी ड्राइवर्स हैं उनसे, एंड विद एनीबडी, या और कोई भी व्यक्ति उनके साथ यानी बातें करते हुए उन्होंने पूरा दिन बिताया है। वो सीम्ड, जो उसे प्रतीत हुआ हो, टू नो एनीथिंग, कि ये कुछ भी यानी कि जानता हो, अबाउट किसके बारे में, मिस एडलर के बारे में। कहने का मतलब क्या है, वो उन लेटर्स और फोटो को यानी वापस लाने से पहले वो जानना चाहता है कि Irene Adler की यानी कि क्या रूटीन है, डेली रूटीन क्या है, वो कैसी है, उनकी यानी सारी बातों को यानी वह जानना चाहता है। ऐसा प्रतीत होता है कि वह उसके यानी कि घर के आसपास के जितने भी कैब ड्राइवर्स हैं उनसे यानी कि उन्होंने यानी कि बात करते हुए बिताया है, या कोई भी व्यक्ति जो ऐसा लग रहा हो कि वह किसके बारे में जानता हो, Irene Adler के बारे में जानता हो। और he had seen her personally, और वह उसे पर्सनली भी मिला, मतलब क्या है आमने सामने भी यानी कि वह मिला था। एंड बाई वन मीन्स किसी भी तरीके से, या another had even talked with her, और यहाँ तक उन्होंने उससे बात भी की। कहने का मतलब क्या है, वो पर्सनली भी उससे यानी कि मिला है ऐसा लगता है, और वह Irene Adler से बात भी की है। पूरे दिन भर की यानी कि ये Sherlock Holmes की यानी रूटीन रही, जो कि कौन बता रहा है, Watson उसका यानी फ्रेंड बता रहा है। अब वो क्या बताता है, जैसे यानी कि वो उस नाइट को मिलता है तो वो अपने फ्रेंड Watson को क्या बताता है Sherlock Holmes, क्योंकि पूरा दिन यानी कि उन्होंने आयरन एडलर के घर के आसपास या उसके घर के अंदर यानी बिताया है, उनसे संबंधित जो लोग थे उनके घर के आसपास के लोग, उनसे यानी कि बातें की है। तो वह क्या कहता है, शी इज ऑल that, वह वैसी है द किंग से जो राजा कहता है, सीज एंड मोर, वह तो उससे भी ज़्यादा है। तो कहने का मतलब राजा ने जाते समय क्या कहा कि यानी कि ध्यान रखना कि वो क्या है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है और खूबसूरत के साथ बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट भी है। तो वह क्या कहता है, जो जैसे ही वो उसे पर्सनली या किसी भी तरीके से मिलता है उसे आयरन एडलर से, तो वह इस निष्कर्ष पे पहुंचता है कि शी इज़ ऑल that, वह सेम वैसी है जैसा कि राजा कहता है। राजा शी इज़ एंड मोर, वह तो उससे भी ज़्यादा है। कहने का मतलब राजा जो खूबसूरत बता रहा था, तो कहने का मतलब क्या है, she is a beautiful women. वह क्या पाता है कि जो आयरन एडलर है वो बहुत ज़्यादा सुंदर महिला है। और वह साथ में क्या कहता है, यहाँ पे क्वेश्चन बनेगा कि उसने सरप्राइजिंग फैक्ट क्या जाना, क्या डिस्कवर किया जैसे ही यानी कि वह उससे मिला, तो I also discovered, कि मैंने डिस्कवर किया ए सरप्राइजिंग फैक्ट, मैंने एक आश्चर्यजनक तथ्य भी जाना। किसके बारे में, आयरन एडलर के बारे में। क्या तथ्य जाना कि आयरन एडलर गोट मैरिड, कि आयरन एडलर ने शादी कर ली है एट फाइव ओ क्लॉक, यानी कि पाँच बजे टुडे आज। तो कहने का मतलब क्या है, उन्होंने क्या सरप्राइजिंग फैक्ट जाना, पर्सन निकलेगा यहाँ पे कि उन्होंने कौन सा सरप्राइजिंग फैक्ट है वो डिस्कवर किया वहाँ जैसे ही उसके नज़दीक गया उनके घर के आसपास, तो उन्होंने यही जाना कि आयरन एडलर गोट मैरिड, कि आयरन एडलर ने शादी कर ली है आज पाँच बजे टुडे। कहने का मतलब आज पाँच बजे उन्होंने शादी कर ली है। टू किससे, मिस्टर गोडफ्रे नॉर्टन। किससे, मिस्टर गोडफ्रे नॉर्टन। नाम याद कर लेना बच्चों, मिस्टर गोडफ्रे नॉर्टन से उसने शादी कर ली है। और मिस्टर गोडफ्रे नॉर्टन कौन है, प्रीवियसली हर लॉयर, जो कि पुराना उसका क्या था यानी वकील था, उससे उन्होंने क्या कर ली है, शादी कर ली है। ये उन्होंने सरप्राइजिंग फैक्ट प्राप्त किया। कहने का मतलब वो सोचता है कि I don't know, मैं नहीं जानता कि वेदर दिस मेक, कि क्या ये जो चीज़ है कि उन्होंने शादी कर ली, द मैटर को मोर सिंपल, बहुत ज़्यादा सिंपल बनाएगा या मोर कॉम्प्लिकेटेड या ज़्यादा जटिल बनाएगा। कहने का मतलब I don't know, मैं नहीं जानता कि ये उन्होंने जो शादी कर ली है किससे, मिस्टर गोडफ्रे नॉर्टन से, तो मुझे नहीं पता कि अब ये जो ये मैटर है किंग ऑफ बोहेमिया और आयरन एडलर का, इसको यानी कि सिंपल बनाएगा या और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड। कहने का मतलब सिंपल तो इसलिए हो सकता है कि आयरन एडलर अब उन्होंने शादी कर ली है तो शायद अब उन्हें यानी उन लेटर से या फोटो से कोई लेना देना नहीं है, और ये कॉम्प्लिकेटेड भी बन सकता है। जटिल किस लिए बन सकता है, क्योंकि वह क्या बताता है कि आल्दो सी हरसेल्फ, कि यद्यपि वह स्वयं क्या है, इज ए ऑनरेबल पर्सन, कि आयरन एडलर क्या एक सम्माननीय पर्सन है, वो नोज, वो जानती है, कौन जानता है कि what, what advantage her husband, कि क्या फ़ायदा उसका जो पति है ए लॉयर में सी देख सकता है इन फोटोग्राफ, यानी कि उस फोटोग्राफ में ऑफ हर, उसकी फोटोग्राफ में, and the king of Bohemia, उसकी और राजा बोहेमिया की, जो कि टेकन टुगेदर, जो कि एक साथ है। कहने का मतलब क्या है, वो ये जानती है, वह इतना तो जान गया कि Irene Adler है बहुत ही ऑनरेबल पर्सन है, वो गलत यानी कि अनड्यू एडवांटेज नहीं उठाने वाली है। लेकिन वो नोज, कौन जानता है कि what advantage her her husband, कि क्या लाभ उसका पति जो लॉयर है वो देख सकता है उस फोटोग्राफ में, वह फोटोग्राफ जिसमें किंग ऑफ बोहेमिया और Irene Adler दोनों एक साथ है। कहने का मतलब क्या, उन्हें डर है कि उसका पति वकील तो है ही और वह क्या कर सकता है, अनड्यू एडवांटेज उठा सकता है, अनुचित लाभ उठा सकता है, इसलिए वह नहीं चाहता है कि फोटो वो, इसलिए वह चाहता है कि जल्द से जल्द क्या की जाए, यानी कि फ़ोटो है वो प्राप्त की जाए। We must get the photograph, हमें फोटोग्राफ प्राप्त की जानी चाहिए बाय ऑल मीन्स, किसी भी तरीके से। कहने का मतलब वो एकदम से श्योर है कि Irene Adler को अब शायद कुछ लेना देना नहीं, लेकिन उसका पति वकील जो है वो ऐसा ही है, वह कुछ भी अनड्यू एडवांटेज उठा सकता है उन फोटो का, वह राजा को और ब्लैकमेल कर सकता है पैसे वगैरह ऐंठने के लिए या और कुछ भी करने के लिए। तो इसलिए वह चाहते हैं कि हमें we must get the photo, हमें क्या चाहिए, फोटोग्राफ चाहिए ऑल मीन्स, किसी भी तरीके से। तो इस तरह से यानी कि वह चाहता है कि यानी ये कॉम्प्लिकेटेड भी हो सकता है और सिंपल भी बन सकता है। अब वह क्या कहता है, I am sure the, मैं श्योर हूँ, photograph is in her home, कि फोटोग्राफ उसी के घर में है। एंड टुमारो, और कल Watson वह अपने असिस्टेंट से कहता है, you must help me, आप मेरी हेल्प करना, टू गो there, वहाँ जाने में, एंड गेट it, और उसे प्राप्त करने में। वह क्या कहता है, मैं एकदम श्योर हूँ, Sherlock Holmes कहता है कि उसकी फ़ोटो है वो उनके घर में ही है, कल आप मेरी हेल्प करना वहाँ जाने में और फोटो को प्राप्त करने में। While Holmes was telling me this, और जब होम्स, Sherlock Holmes ये मेरे को बता रहा था, Sherlock Holmes है वो Watson को बता रहा था कि कल यानी हम उनके घर में जाएंगे, आप मेरी हेल्प करना फोटो को प्राप्त करने में। We stood, हम खड़े थे, एट द फ्रंट डोर, कहाँ खड़े थे, दरवाजे के बाहर खड़े थे। उसी समय क्या होता बच्चों, ए यंग मैन, एक युवा आदमी, इन ए लॉन्ग ओवरकोट, एक लंबा ओवरकोट पहना हुआ था, एक घुटनों तक का, पास द स्ट्रीट, कहाँ से गुजरा, एक गली के अंदर से गुजरा, यानी जिस घर के बाहर यानी वो दोनों बातें कर रहे थे, उसी समय कौन गुजरता है बच्चों, एक यंग मैन, एक युवा आदमी जो कि लॉन्ग ओवरकोट पहना हुआ था, और वह गली से गुजरा, और वह क्या बोलता है, वह व्यक्ति जो गली के अंदर से गुजरा, good night, good night Sherlock Holmes, कि शुभ रात्रि Sherlock Holmes, said the young man. ऐसा किसने बोला, उस युवा आदमी ने बोला। और वह कहने का मतलब क्या है, Watson उसको पहचान नहीं पाया क्योंकि वह ओल्ड कैब ड्राइवर की यानी कि डिस्गाइज में था। और अब एक पर्सन और है जो कि यानी एक यंग मैन था और लॉन्ग ओवरकोट पहना हुआ था, गली के पास गली के अंदर से गुजरा और वह गुड नाइट Sherlock Holmes बोलता है। तो अब वो क्या कहता है, नाउ वू द डेविल, यानी अब ये कौन शैतान है, कुड हैव रिकॉग्नाइज्ड मी, जिन्होंने मेरे को पहचान लिया, इन दिस डिस्गाइज, इस वेशभूषा में भी, सेड होम्स, Sherlock Holmes ने कहा। और दैट वॉइस, और वह जो आवाज़ थी जिन्होंने गुड नाइट बोला, आल्सो साउंड फेमिलर, यानी वह जो आवाज़ थी उसकी जो ध्वनि थी बड़ी परिचित लग रही थी, ऐसा लग रहा था जैसे कि ऐसी ध्वनि से वो पहले रूबरू हो चुका है, पहले यानी कि मिल चुका है। तो कहने का मतलब ये कौन पर्सन है इसका लास्ट में पता चलेगा बच्चों, बच्चों जो कि यानी लॉन्ग ओवरकोट के अंदर था और उसे गुड नाइट बोला, इसको लास्ट ही लास्ट में अपन इसका रिवेल खोलेंगे, भेद खोलेंगे ये कौन था। लेकिन Sherlock Holmes एकदम से यानी कि ये कहता है कि कौन शैतान है जो कि मेरे को इस वेशभूषा में भी यानी पहचान लिया। एनीवे द नेक्स्ट डे, अब अगले दिन क्या होता है, फाइव ओ क्लॉक, पाँच बजे इन द आफ्टरनून, दोपहर को Sherlock Holmes नाउ डिस्गाइज्ड। अगले दिन क्या होता है, Sherlock Holmes है यानी फोटोज और लेटर्स को प्राप्त करना यानी चाह रहा है Watson के यानी हेल्प से। तो अगली दोपहर को क्या होता है, Sherlock Holmes नाउ डिस्गाइज्ड, अब उन्होंने डिस्गाइज कर लिया है, वेश बदल लिया है, एज ए प्रीस्ट, किसके रूप में बच्चों, एक पुजारी के रूप में। पहला उन्होंने डिस्गाइज किसका किया बच्चों, दो का यानी वेश बदलता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएगा। एक तो ओल्ड कैब ड्राइवर का उन्होंने डिस्गाइज किया फोटोज और लेटर को प्राप्त करने के लिए, और एक किसका यानी कि एक प्रीस्ट, एक पुजारी का। तो अगले दिन यानी कि दोपहर को पाँच बजे Sherlock Holmes ने एक पुजारी का वेश धारण किया। वॉज वॉकिंग, मतलब पुजारी का वेश धारण करके वॉज वॉकिंग, वह चल रहा था in front of Irene Adler's home, किसके घर के सामने चल रहा था, आयरन एडलर के घर के सामने चल रहा था। When मिस एडलर अराइव्ड, जब मिस एडलर है वो पहुंची फ्रॉम हर डेली राइड, अपनी डेली राइड से, डेली की सवारी करके इन द पार्क यानी कि पार्क से। कहने का मतलब क्या है, आयरन एडलर डेली पार्क में जाती थी और पार्क से जैसे ही वह वापस आती है यानी कि तो क्या होता है, ऐसी stepped out of her cab, जैसे यानी वह अपना पैर है वो यानी कि केब से यानी कि नीचे उतारती उतारती है। होम्स प्रेटेंड, होम्स ने बहाना किया टू फेंट यानी कि बेहोश होने का, और सेवरल पीपल, बहुत सारे लोग केम टू आए टू हेल्प हिम, उसकी मदद करने के लिए। कहने का मतलब क्या है कि आयरन एडलर क्या करती है, अपनी डेली राइड से यानी पार्क से यानी कि आती है, और जैसे ही वह अपनी केब से यानी कि क्या करती है, सीढ़ियों से यानी कि उतरने वाली होती है, उतने में क्या होता है, Sherlock Holmes है वो प्रेटेंडेड, बहाना किया उसने, कैसा बहाना किया, टू फेंट, मुर्ज, बेहोश हो जाने का यानी कि बहाना किया।
कहने का मतलब क्या है, उसकी कैब के आगे यानी वह गिर जाता है बेहोश होकर के, और बहुत सारे लोग आए उनकी हेल्प करने के लिए। और जो मिस एडलर है फाइनली टोल्ड देम, तो मिस एडलर ने फाइनली उन लोगों से कहा कि टू कैरी हिम, उसे ले जाइए इनटू हर लिविंग रूम, कि उसका जो लिविंग रूम है, बैठक कक्ष है, उसके अंदर यानी कि उसका जो लिविंग रूम है उसके अंदर यानी उसे ले जाइए। कहने का मतलब क्या है, वो ये बता रही है कि वह देखती है कि ये बेहोश हो गया है, बहुत सारे लोग भी एकत्रित हो गए हैं। अब वह उन लोगों से क्या कहते हैं, उन्हें लिविंग रूम में उसे ले जाइए। और एज होम्स हेड डायरेक्टेड, कहने का मतलब उसके लिविंग रूम में ले जाया जाता है, और जैसा कि होम्स ने डायरेक्ट किया था, निर्देश दिया था पहले ही, कहने का मतलब क्या थी, ये उसकी एक ट्रिक थी, किसी भी तरीके से उनके घर में घुसे और फोटोज और लेटर को प्राप्त करे। तो जैसे होम ने डायरेक्ट किया था, I stood, मैं वेटिंग करा, मैं खड़ा इंतजार कर रहा था, ड्यूरिंग ऑल दिस टाइम, इस पूरे समय के दौरान, इन द गार्डन, बगीचे में। मतलब क्या है, उसका जो फ्रेंड था Watson, वो ये जो घटना हो रही थी वो इतने समय यानी कि जैसे कि उसे पहले ही निर्देश दिया गया था ये ये होगा और आप यानी गार्डन में खड़े रहना, और वह Watson क्या कर रहा था, गार्डन में खड़ा इंतजार कर रहा था। और just outside the living room window, और वह गार्डन जो कि कहाँ था, जस्ट आउटसाइड, बिल्कुल बाहर, द लिविंग रूम विंडो, जो लिविंग रूम की जो विंडो थी उसके जस्ट बाहर जो यानी कि गार्डन था वहाँ। और अब क्या होता है, एंड एट ए सिग्नल, और एक संकेत से ही, फ्रॉम होम्स इनसाइड, और जैसे ही शर्लॉक होम्स अंदर से संकेत दिया तो मैंने क्या किया, आई थ्रू, मैंने फेंका, सम लाइटेड, कुछ जलते हुए, पीसेज ऑफ पेपर, यानी जलते हुए कागज़ के टुकड़े फेंके, इनटू द रूम, कमरे में, थ्रू द विंडो, किससे, यानी खिड़की से। कहने का मतलब क्या है, हमारा पहले से यानी कि प्री प्लान था कि आप यानी कि बाहर खड़े रहना, मैं बेहोश होकर के बाहर गिर जाऊंगा, मेरे को उनके कमरे में लाया जाएगा, और आप, मैं जैसे ही अंदर से क्या करूँ, <clears throat> मैं जैसे ही अंदर से क्या करूं, यानी कि आपको सिग्नल दूं तो आप जलता हुआ एक कागज़ का टुकड़ा है वो खिड़की से फेंक देना। तो मैंने वैसा ही किया, और जैसे ही यानी कि मैंने जलता हुआ कागज़ का टुकड़ा खिड़की के अंदर से उस कमरे में फेंका जहाँ शर्लॉक होम्स था, तो देर वॉज क्राई, वहाँ आवाज़ थी चीखने की, फायर फायर, आग आग। कहने का मतलब इस तरह से कि आग लग गई है, आग लग गई है, इस तरह से यानी कि आवाज़ यानी कि हुई। और from one of the servants, और ऐसी आवाज़ किसने की, उनके जो सर्वेंट्स थे उनके एक नौकर ने। एंड आई देन डिस्पेयर्ड, और उसके बाद मैं गायब हो गया। कहने का मतलब Watson का काम बस इतना ही था और वह पकड़ा नहीं जाए, इसलिए वो अपना काम को यानी कि अन, लास्ट अंजाम तक पहुंचाता है और वह वहाँ से गायब हो जाता है। अब क्या होता है, सेवरल सेवरल आवर्स लेटर, कई घंटों बाद शर्लॉक होम्स अराइव्ड होम, घर पहुंचा, क्वाइट प्लीज्ड, और बहुत ज़्यादा खुश था विद हिमसेल्फ, अपने साथ, अपने आप, and with the satisfactory way, और वह क्या कहता है, संतोषजनक तरीके से, एवरीथिंग हैड टर्न्ड आउट, सब कुछ यानी घटित हो गया। कहने का मतलब क्या है, कुछ घंटे बाद ये जो घटना घटी आग वाली, और इसके कुछ घंटे बाद Sherlock Holmes बहुत ज़्यादा खुश था, घर आया और वह बड़ी यानी संतोषजनक हालात में था कि सब कुछ यानी जैसा वो चाह रहे थे वैसा ही यानी कि घटित हुआ। अब देखिए बच्चों क्या घटित होता है। अब वो क्या कहता है घर आने के बाद Sherlock Holmes कि it is an old trick, ये क्या थी, ये एक ओल्ड ट्रिक है Watson, he said, उसने यानी कि कहा, बट यानी कि it was an old trick, ये क्या थी, एक ओल्ड ट्रिक यानी थी Watson, लेकिन उसने कहा बट इट वर्कड, लेकिन ये जो हमारी ट्रिक थी इसने काम किया जस्ट एज आई एक्सपेक्टेड, जैसा मैंने उम्मीद की थी। कहने का मतलब हालांकि ये जो ट्रिक थी कागज़ को यानी कि जला करके अंदर फेंकना और आग आग इस तरह की यानी कि आवाज़ें यानी कि नौकर के द्वारा निकालना, ये हालांकि पुरानी ट्रिक थी, लेकिन ये ट्रिक वैसा ही काम किया जैसे मैंने एक्सपेक्ट किया था। अब ऐसा क्या हुआ था वो देखिए, उन्होंने क्या एक्सपेक्ट किया था, ऐसी क्या ट्रिक थी। तो वह क्या कहता है, व्हेन समवन क्राइड फायर, जैसे ही किसी ने चिल्लाया फायर फायर, आग आग, इस तरह से चिल्लाया, तो Irene Adler है वो रेन दौड़ी, ऑलमोस्ट ऑटोमेटिकली, लगभग स्वतः ही दौड़ी, मतलब आग का नाम सुनते ही ऑटोमेटिकली वह दौड़ती है टू गेट, प्राप्त करने के लिए। क्या प्राप्त करने के लिए, द वन थिंग, एक चीज प्राप्त करने के लिए जो कि ग्रेटेस्ट इंपॉर्टेंस, एक ऐसी चीज जो सबसे महत्वपूर्ण थी इन द हाउस, इस घर में, जो कि सबसे महत्वपूर्ण क्या थी, द फोटोग्राफ। कहने का मतलब जैसे उन्होंने आग का नाम सुना तो यानी कि Irene Adler, जो कि बच्चों ये भी क्या है एक फिक्शनल करेक्टर है, Irene Adler भी क्या है काल्पनिक करेक्टर है Sherlock Holmes की तरह, जो कि आर्थर Conan Doyle लेखक ने इसको यानी कि रचा है। तो वह जैसी आग का नाम सुनती है तो वह स्वतः ही खड़ी होती है, किसको प्राप्त करने के लिए, घर के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट यानी जो चीज़ रखी हुई थी उसको, और वह सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, द फोटोग्राफ, कि वो आग में न जल जाए। और इट इज़ हिडन, और ये फोटो है छिपी हुई है इन ए सेक्रेट पैलेस, एक गुप्त स्थान पे, in one of the walls, यानी उनकी घर की जो दीवार है उनकी एक दीवार के गुप्त पैलेस में यानी ये छिपी हुई है। शी डिड नॉट रिमूव, उसने रिमूव नहीं किया फोटोग्राफ को, बिकॉज क्योंकि सी सा दैट, उन्होंने देखा, व्हेन सी सा दैट, जब उन्होंने देखा कि the fire was only a matter of a few burning papers, जब उन्होंने देखा कि आग केवल कुछ यानी कागज़ को ही जला रही थी, कागज़ के ही लगी हुई थी, तो शी स्टॉप्ड, वह रुक गई। बट शी डिड ऑल, लेकिन उसने वो सब किया दैट वाज नेसेसरी, जो आवश्यक था, टू शो मी, जो मेरे को यानी दिख सके एग्जैक्टली, यानी एग्जैक्ट में कि where the photograph is hidden, कि कहाँ फोटोग्राफ छिपी हुई छिपी हुई थी। कहने का मतलब वो दौड़ के तो आती है, फोटोग्राफ को प्राप्त करने के लिए। लेकिन जैसे ही वह आती है उसने क्या देखा कि केवल आग कुछ कागज़ को जला रही थी और ज़्यादा नहीं लग रही थी, लेकिन उसे, उसने वो चीज़ उसे शो कर दी जिससे यानी कि वह ये जान सकता है कि फोटोग्राफ कहाँ छिपी हुई थी। कहने का मतलब जिस डायरेक्शन में वह दौड़ी हुई जा रही थी उस डायरेक्शन में यानी कि वह अचानक रुक जाती है। उसे आइडिया लग गया कि फोटोग्राफ कहाँ है, दीवार के अंदर छिपी हुई। हालांकि उसने फोटो निकाली नहीं, लेकिन उसे आइडिया लग गया। अब वो क्या कहता है अपने फ्रेंड Watson से कि टुमारो, कल, वी सेल गो देर, हम कल वहाँ जाएंगे, विद द किंग यानी राजा के साथ, एंड विद सेवरल पुलिसमैन और बहुत सारे पुलिस वालों के साथ, and the get the photograph और हम किसको प्राप्त कर लेंगे, फोटोग्राफ को प्राप्त कर लेंगे। अब क्या होता है, द नेक्स्ट डे, अगले दिन, however when Sherlock Holmes went to Miss Adler house, जैसे ही Sherlock Holmes है वे एडलर हाउस के घर गया, he had one of the greatest shocks of his long career, तो उन्हें अपने लंबे कैरियर का यानी सबसे ग्रेटेस्ट शॉक लगा, सदमा लगा कि जैसे यानी कि वो उनके घर गया तो उन्होंने उन्हें अपने लॉन्ग करियर का सबसे ग्रेटेस्ट शॉक लगा, और वह ये था कि there was no one at home, कि घर पे आज कोई नहीं था। And Miss Adler and all her servants, कि मिस एडलर और उसके सारे नौकर्स हैड अपीरेंटली गोन अवे, वो स्पष्ट रूप से वहाँ से जा चुके थे। मतलब घर में कोई नहीं था, मिस एडलर भी नहीं थी और उसके नौकर्स वगैरह थे वो सारे के सारे जा चुके थे। होम्स वेंट, होम्स है वो गया एट वंस उसी समय टू द सेक्रेट पैलेस, उस गुप्त स्थान पे, इन द वॉल, वह गुप्त स्थान जो दीवार में था जहां फोटो छिपी हुई थी। द फोटोग्राफ वॉज देयर, और उस सेक्रेट पैलेस में यानी कि फोटोग्राफ थी, but there was the message, this message, लेकिन विद इट, लेकिन फोटोग्राफ के साथ ये मैसेज भी था। इट रीड, उसने ये पढ़ा। कहने का मतलब क्या है, फोटोग्राफ मिली लेकिन उसके साथ एक लेटर भी मिला, और वह लेटर देखिए बच्चों आ सकता है एग्जाम में क्या लेटर लिखा उसने। अब वो किसके नाम लिखा उन्होंने, डियर Sherlock Holmes के, मतलब Sherlock Holmes के नाम यानी एडलर ने यानी कि लेटर लिखा कि क्या लिखा कि प्रिय Sherlock Holmes, कि I had been told that, मुझे बताया गया था कि द किंग वुड प्रोबेबली, कि राजा है वो संभवतः गो टू यू, वो आपके पास जाएगा, फॉर हेल्प यानी कि हेल्प के लिए, इन गेटिंग द फोटोग्राफ, क्या प्राप्त करने के लिए, फोटोग्राफ, फोटोग्राफ प्राप्त करने के लिए। कि मुझे बताया गया कि राजा है वो संभवतः आपके पास जाएगा हेल्प के लिए कि वह फोटोग्राफ प्राप्त करे। थस, इस प्रकार से आई वॉज एक्सपेक्टिंग, मैं उम्मीद कर रही थी, यू आपका, यानी मैं एक्सपेक्ट कर रही थी यू एंड डे, कि आप किसी भी दिन, यानी कि फर्स्ट, कहने का मतलब मैं क्या कर रही थी दिन से, यानी कि क्या कर रही थी, आपका इंतज़ार कर रही थी। फर्स्ट आई रिकॉग्नाइज्ड, और वह क्या कहती है, सबसे पहले मैंने रिकॉग्नाइज किया आपको, Disguise as a cab driver. कहने का मतलब क्या है, मैं उम्मीद कर रही थी कि आप किसी भी दिन आ सकते हो। सबसे पहले मैंने पहचाना आपको किसके रूप में, आपने डिस्गाइज लिया, वेश बदला कैब ड्राइवर का। एंड देन फॉलोड यू, और मैंने आपका फॉलो भी किया टू योर अपार्टमेंट, आपके अपार्टमेंट तक, जस्ट टू मेक श्योर, केवल ये श्योर श्योर करने के लिए, ये निश्चित होने के लिए कि इट वॉज यू, कि आप ही थे। कहने का मतलब आप जब कैब ड्राइवर का वेश धारण किया था, मेरे बारे में जांच पड़ताल की थी, मैं तो उसी समय पहचान लिया था और मैंने आपका फॉलो भी किया आपके अपार्टमेंट तक, केवल ये श्योर करने के लिए कि आप ही हो क्या। और वह अब क्या बताती है, I was the young man, मैं वो युवा व्यक्ति था, वो पास्ट युवा व्यक्ति थी, वो पास्ट जो गुजरा इन द स्ट्रीट, गली से, एंड स्पोक टू यू, जो आपसे यानी कि बोला। कहने का मतलब क्या है कि मैं वो यानी कि युवा पर्सन थी जो गली के अंदर से गुजरा और आपसे बोला, गुड नाइट बोला, और वह आवाज़, कहने का मतलब क्या है, जो उसे फेमिलर भी लगी थी, तो कहने का मतलब वो कौन थी, वह Irene Adler थी जो उससे मिली। वह बस ये श्योर करने के लिए जा रही थी कि ये Sherlock Holmes ही है क्या, हालांकि उसे पता चल गया था। और वह क्या कहती है कि डोंट फॉरगेट, मत भूलिए कि I too am an artist, मैं भी क्या हूँ, मैं भी एक कलाकार हूँ। कि जिस तरह से आप कलाकार हो, आप एक डिटेक्टिव, मैं भी हूँ। कहने का मतलब मैं भी ऐसी नहीं हूँ। यस्टरडे आई ऑल्सो रिकॉग्नाइज्ड, कि कल मैंने आपको फिर रिकॉग्नाइज कर लिया, आपकी लिटिल ट्रिक, आपकी जो छोटी सी ट्रिक जो थी ना, गेनिंग इंट्रेंस, की आपको इंट्रेंस मिले टू माई हाउस, मेरे घर में, एंड फोर्सिंग मी, कहने का मतलब कल भी मैंने आपको पहचान लिया कि आप किस तरह से यानी कि मेरे घर में ट्रिक के साथ मेरे घर में प्रवेश करना चाहा, बेहोश होकर के अपने आप को, और मेरे को आपने फोर्स किया कि टू शो यू, मैं आपको दिखाऊं कि where the photograph was hidden, कि फोटोग्राफ कहाँ छिपी हुई थी। कहने का मतलब मैं कल भी समझ गई, लेकिन वो क्या कहती है, but it is not important now, लेकिन अब ये मेरे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। वो क्या कहती है कि ये जो फोटोग्राफ्स वगैरह है ये मेरे लिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। The photograph is here, photograph यहाँ है, फॉर यू, आपके लिए। मतलब इस लेटर के साथ साथ इस यानी इस जगह पे आप फोटो भी है। I am married now, और वह क्या कहती है, मैंने अब शादी कर ली है, टू ए मैन, एक आदमी से, मच बेटर, एक ऐसे पर्सन से जो ज़्यादा बेटर है, ज़्यादा अच्छा है, देन द किंग, किससे, राजा से। कहने का मतलब मैंने अब एक ऐसे पर्सन से शादी कर ली है जो राजा से भी ज़्यादा बेटर है, इसलिए मुझे यानी इस फोटो का यानी कोई लेना देना नहीं है। And we have gone away together, और हम यहाँ से जा चुके हैं। My husband loves me deeply, और मेरा जो पति है जिसका नाम क्या है, मिस्टर गॉडफ्रे नॉर्टन, वह भी मुझे दिल की गहराइयों से प्रेम करता है। And I am in love with him, और मैं भी उसके प्रेम में हूँ। मतलब क्या है, वो भी मुझे बहुत ज़्यादा प्रेम करता है और मैं भी उससे बहुत ज़्यादा प्रेम करती हूँ। क्लियरली, स्पष्ट रूप से, आई हैव नो नीड, और वह क्या कहती है, अब मुझे कोई ज़रूरत नहीं है ऑफ द फोटोग्राफ की, यानी फोटोग्राफ की एनी लॉन्गर, यानी कि ज़्यादा समय तक, अब मेरे को इस फोटोग्राफ की ज़रूरत नहीं है। योर्स ट्रूली, आपकी सच्ची Irene Adler. तो इस तरह से उन्होंने किसको लेटर लिखा, Sherlock Holmes को। तो अपन बच्चों कह सकते हैं कि Sherlock Holmes उसकी इज्जत क्यों करता था, उसकी रिस्पेक्ट इसलिए करता था क्योंकि Irene Adler है वह हमेशा दी वुमेन थी। हालांकि Irene Adler है, ये जो कहानी है वो Sherlock Holmes और मिस Irene Adler की फिक्शनल यानी कि जो कि करेक्टर है उनकी यानी कि कहानी है और आर्थर Conan Doyle द्वारा लिखित है। और ये कहानी नरेट करती है कि किस तरह से राजा है, किंग ऑफ बोहेमिया है, वो फेमस डिटेक्टिव Sherlock Holmes को यानी कि खरीदता है, हायर करता है कुछ यानी लेटर्स और फोटोग्राफ प्राप्त करने के लिए, किससे, Irene Adler से। लेकिन बच्चों लास्ट में अपन ने देखा बट मिस एडलर बीट्स, लेकिन मिस एडलर है वो बीट कर देती है Sherlock Holmes को एट हिज ओवन गेम, उसी के गेम में। तो कहने का मतलब उसने जो गेम खेला उसी गेम में उसे यानी कि बीट कर देती है। वो सब कुछ जान जाती है कि यही है, लेकिन वह उन फोटोग्राफ से उन्हें कोई लेना देना नहीं था, इसलिए वह वहीं छोड़ देती है। और बच्चों उम्मीद करता हूँ कि Trouble In Bohemia जो चैप्टर है वो आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको समझ आ गया है, वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को आप लाइक करना, दोस्तों में शेयर्स करना, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.